सब्सक्राइब करें bootee चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय फ्रेंड्स, bootee चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में फाइव ईयर बेबी के लिए डिज़ाइनर frock बनाना बताएंगे। यहाँ पे मैंने प्लेन और प्रिंटेड फैब्रिक लिया है। प्लेन फैब्रिक हमने हाफ मीटर लिया है और प्रिंटेड फैब्रिक भी हमने हाफ मीटर लिया है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम frock का टॉप पार्ट कट करेंगे। इसके लिए फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। टॉप पार्ट की लंबाई हम लेंगे इलेवन इंचेस। शोल्डर की चौड़ाई हमें लेनी है फाइव इंचेस। यहाँ से आर्म होल की लंबाई हम लेंगे five and half inches. Chest की चौड़ाई हम लेंगे सेवन एंड हाफ इंचेस और कमर की चौड़ाई हम लेंगे सेवन इंचेस। दोनों पॉइंट को मिलाते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे और आर्म होल में राउंड शेप देते हुए ड्रॉ कर लेंगे। अब इसे कट कर लेंगे। अब दोनों पार्ट की नेक की चौड़ाई हम लेंगे टू पॉइंट हाफ इंचेस। शोल्डर के सेंटर में हम मार्क करेंगे। वन एंड हाफ इंच पे हमने मार्क किया है। अब यहाँ से फोर इंच पे मार्क कर लेंगे। अब शोल्डर से लेके नीचे तक लाइन ड्रॉ कर लेंगे दोनों पॉइंट को मिलाते हुए। अब इसे हम कट कर लेंगे। अब ये साइड वाला पार्ट है, इसी नाप का दूसरा फैब्रिक हम कट करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे प्रिंटेड फैब्रिक लिया है। इसे हम फोर फोल्ड करेंगे। ये टू फोल्ड है और एक बार फोल्ड कर लेंगे। इस तरह फोर फोल्ड हमने कर लिया है। इसके ऊपर हम ये पीस को हम रखेंगे। फोल्डिंग साइड हमें हाफ इंच जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है और इसके ऊपर रखना है और इसेटिंग इसे कट कर लेंगे। फोल्डिंग साइड है, इसे भी हम कट कर लेंगे और ऊपर की तरफ भी फोल्ड है, इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह हमने फोर पीस कट कर लिए हैं। अब इसे हम टॉप पार्ट के साथ अटैच करेंगे। टॉप का ये सेंटर पार्ट है, इसके दोनों तरफ हमें इस पीस को अटैच करना है।
इसी तरह फ्रंट और बैक पार्ट में ये प्रिंटेड पीस अटैच कर लेना है। तो इसी तरह हमने दोनों तरफ इसे अटैच कर लिया है। अब दोनों पार्ट को इस तरह टू फोल्ड करेंगे। टू फोल्ड करने के बाद नेक की चौड़ाई हमें लेनी है टू पॉइंट हाफ इंचज़ और नेक की लंबाई हम लेंगे फोर इंचज़। राउंड शेप देते हुए ड्रॉ कर लेंगे। यह हमारा frock का फ्रंट पार्ट होगा। आर्म होल में हल्का सा राउंड शेप देते हुए ड्रॉ कर लेंगे और इसे हम कट कर लेंगे। इसी तरह बैक पार्ट की नेक की चौड़ाई भी two two and half inches लेंगे और नेक की लंबाई हम लेंगे थ्री इंचज़। राउंड शेप देते हुए ड्रॉ कर लेंगे और इसे हम कट कर लेंगे। दोनों पार्ट की नेक हमने कट कर ली है। अब इसे हमने ओपन कर लिया है। बैक पार्ट के नेक के सेंटर में हम मार्क करेंगे। नेक के सेंटर से नीचे हमें थ्री इंच पे मार्क करना है और लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसे हम कट कर लेंगे। तो ये बैक पार्ट है और ये फ्रंट पार्ट। अब दोनों पार्ट की नेक पे हमें स्ट्रिप अटैच करनी है, नेक लाइन। फ्रंट पार्ट के लिए हमने यहाँ पे इस तरह की स्ट्रिप ली है। इसे राइट साइड से अटैच करेंगे और रॉन्ग साइड फोल्ड करके पाइपिंग बनाएंगे। बैक पार्ट में हमने नेक शेप का स्ट्रिप बनाया है। इसे हमें नेक पे रखना है राइट साइड से और नेक पे हमें सिलाई लगानी है और इसे रॉन्ग साइड फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे और इस स्ट्रिप के इस बॉर्डर को इस तरह रॉन्ग साइड टू फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो दोनों पार्ट की नेक हमने रेडी कर लिया है। अब हमने यहाँ पे बैक पार्ट लिया है। इसके राइट साइड फ्रंट पार्ट को उल्टा रखेंगे और शोल्डर अटैच कर लेंगे। तो शोल्डर हमने अटैच कर लिया है। अब आर्म होल में हमें स्ट्रिप अटैच करनी है। आर्म होल के लिए हमने यहाँ पे क्रॉस में स्ट्रिप काटी है जिसकी चौड़ाई है वन इंचज़। इसे राइट साइड से आर्म होल में अटैच करेंगे और रॉन्ग साइड फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे।
दोनों आर्म होल रेडी कर लिया है। अब हम बॉटम पार्ट रेडी करेंगे। बॉटम पार्ट का ये प्लेन फैब्रिक है, इसके नीचे प्लेन फैब्रिक आएगा और प्रिंटेड फैब्रिक के नीचे प्रिंटेड फैब्रिक। यहाँ पे मैंने प्लेन फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई है सेवन एंड हाफ इंचेस। इस फैब्रिक के दोनों तरफ हमने हाफ हाफ जितना फैब्रिक एक्स्ट्रा लिया है और इसकी लंबाई हमने ली है ट्वेंटी इंचेस। अब दोनों तरफ प्रिंटेड फैब्रिक आएगा। तो इस तरह के पीस हमने लिए हैं। इसी तरह दोनों तरफ इस तरह के फैब्रिक आएंगी। हाफ इंच जितना फैब्रिक हमें इसके ऊपर करना है, सिलाई में जाएगी। इसके बाद इसकी चौड़ाई हमें मार्क करनी है। यहाँ से क्रॉस में लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसे हम कट कर लेंगे। तो इस तरह फोर लेयर हमने कट कर लिए हैं। फोर लेयर को हमें सेंटर वाले पार्ट के साथ अटैच करना होगा। इस तरह स्ट्रिप को इस तरह उल्टा रख के सिलाई लगा के अटैच कर लेना है। सभी स्ट्रिप को हमें इसी तरह अटैच कर लेना है। तो इस तरह बॉटम पार्ट हमने रेडी कर लिया है। अब इसे हम टॉप पार्ट के साथ अटैच करेंगे। टॉप बॉटम को हमने अटैच कर लिया है। अब शोल्डर से सेंटर में हमें रफल अटैच करना है। इसके लिए हमने यहाँ पे इस तरह के पीस लिए हैं जिसकी चौड़ाई है फाइव इंचेस और लंबाई हमने लिया है थर्टीन इंचेस। इस तरह के दो पीस है हमारे पास। इसे सेंटर में से फोल्ड करेंगे। इस तरह फोर फोल्ड हमने कर लिया है। अब यहाँ से इस तरह का शेप देते हुए इसे कट कर लेंगे। तो दो पीस हमने इस तरह राउंड शेप देते हुए कट कर लिया है। अब नीचे का जो राउंड शेप है इसे इस बॉर्डर को टू फोल्ड करके सिलाई लगानी है दोनों पीस में। अब यह दोनों पीस को हमें फ्रंट और बैक पार्ट में शोल्डर के सेंटर से अटैच करना होगा।
इस तरह उल्टा रख के यहाँ पे इस बॉर्डर पे सिलाई लगानी है। दोनों शोल्डर पे हमें इस तरह अटैच कर लेना है। तो दोनों तरफ हमने इस पीस को अटैच कर लिया है। अब फ्रंट और बैक पार्ट को मिलाते हुए फिटिंग कर लेंगे इस frock को। दोनों लेयर को अच्छे से मिलाना है और वन इंच का मार्जिन रख के सिलाई लगानी है। और नीचे की बॉर्डर को इस तरह रॉन्ग साइड टू फोल्ड करके सिलाई लगानी है। इस frock को हमने रेडी कर लिया है। यहाँ से यहाँ फ्रंट पार्ट में हमने बटन और लटकन से डेकोरेट किया है। तो फाइनली यह डिज़ाइनर frock हमारा रेडी हो चुका है फॉर 5 ईयर बेबी के लिए। यदि यह डिज़ाइन आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करिएगा ताकि आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.